मेरी सांसों में तू है समाया, तेरा जीवन तो है मेरा साया, तेरी पूजा करूँ मैं तो हरदम। दोस्तों, जब भी आप ये ममतामयी सॉन्ग सुनते होंगे तो आपके जहन में सबसे पहले जया बच्चन की छवि आ जाती होगी, जिनमें कभी तो इन्होंने एक माँ का किरदार निभाया तो कभी एक अच्छी सी पत्नी का, और इन सभी किरदार के साथ ही ये दर्शकों की चहेती बन गई। भले ही आज ये इंडस्ट्री से दूर हों, लेकिन आज ये राजनीति में काफ़ी अच्छी पारी खेल रही हैं। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि फ़िल्मों में कभी माँ के किरदार से तो कभी एक अच्छी पत्नी के किरदार से दर्शकों का दिल जीतने वाली अभिनेत्री जया बच्चन के एक नहीं बल्कि चार चार दुश्मन हैं, जो इनसे बहुत ज़्यादा नफरत करते हैं और इन्हें एक फूटी आँख भी देखना पसंद नहीं करते। आज के इस वीडियो में हम आपको जया बच्चन की चार दुश्मनों से रूबरू करवाएँगे, जो जया बच्चन से बेइंतहा नफरत करती हैं। नंबर फोर, रेखा। इस लिस्ट में सबसे पहले सदाबहार अभिनेत्री रेखा का नाम शुमार है, जिसके बारे में तो सभी जानते हैं कि जया बच्चन और रेखा एक दूसरे की कितनी बड़ी दुश्मन है। ये तो जग ज़ाहिर है कि दोनों की इतनी बड़ी दुश्मनी के पीछे कोई और नहीं बल्कि बॉलीवुड के महानायक अमिताभ बच्चन हैं, जो कि शादीशुदा होने के बावजूद बॉलीवुड की एवरग्रीन रेखा के साथ संबंध रखते थे, जिसके बारे में जब जया बच्चन को पता चला तो दोनों के बीच इतनी ज़्यादा बहसबाजी हुई कि दोनों आज एक दूसरे की शक्ल भी देखना पसंद नहीं करती और आज भी दोनों की दुश्मनी बरकरार है। नंबर थ्री, हेमा मालिनी। बॉलीवुड में ड्रीम गर्ल के नाम से मशहूर अभिनेत्री हेमा मालिनी जया बच्चन के दुश्मनों में से एक हैं। दरअसल दोनों की दुश्मनी तो तब शुरू हुई थी जब दोनों ने एक साथ शोले फ़िल्म में काम किया था, जहाँ बसंती के रोल में हेमा मालिनी नज़र आई थी। पर बहुत ही कम लोग जानते हैं कि बसंती के रोल को पहले जया बच्चन करना चाहती थी, पर फ़िल्म के प्रोड्यूसर ने पहले ही हेमा मालिनी को कास्ट कर लिया था, जिसके बाद हेमा मालिनी और जया बच्चन के बीच काफ़ी बहसबाजी हुई थी। ये बहस इतनी ज़्यादा बढ़ गई थी कि दोनों को छुड़ाने के लिए अमिताभ और धर्मेंद्र को इनके बचाव में आना पड़ा। वैसे पहले से दोनों के रिश्ते अब ठीक हो चुके हैं, लेकिन आज भी दोनों के बीच किसी न किसी बात को लेकर कोल्ड वॉर चलता रहता है। नंबर थ्री, बबीता। पुराने दौर की फ़िल्मों में अपनी खूबसूरती से कायल करने वाली अभिनेत्री बबीता भी जया बच्चन के दुश्मनों में से एक हैं, जो जया को फूटी आँख पसंद नहीं करती। दरअसल दोनों की दुश्मनी के पीछे सिर्फ़ बबीता की बड़ी बेटी करिश्मा कपूर और अभिषेक बच्चन का रिश्ता टूटना था, क्योंकि एक समय करिश्मा कपूर और अभिषेक बच्चन एक दूसरे से बहुत ज़्यादा प्यार करते थे और शादी भी करने वाले थे, पर यह बात शादी तक नहीं पहुँच पाई और सिर्फ़ जया बच्चन के चलते करिश्मा कपूर और अभिषेक बच्चन का प्यारा सा रिश्ता टूट गया। तभी से बबीता तो क्या करिश्मा कपूर और उनकी दूसरी बेटी करीना कपूर भी जया बच्चन से काफ़ी नफरत करती हैं और उन्हें फूटी आँख देखना पसंद नहीं करती। नंबर वन, रानी मुखर्जी। नब्बे के दशक में अपनी खूबसूरती और लाजवाब एक्टिंग से लोगों के दिलों पर राज करने वाली अभिनेत्री रानी मुखर्जी का नाम भी आखिरी कड़ी में शुमार है, जो कि जया बच्चन से बहुत ही ज़्यादा नफरत करती हैं। दरअसल इनकी दुश्मनी के पीछे कई कारण हैं।
जिनमें से पहला इनकी दुश्मनी का कारण तब बना जब साल 2007 की फ़िल्म लागा चुनरी में दाग में दोनों अभिनेत्रियों ने स्क्रीन शेयर किया था, जहाँ जया और रानी के बीच किसी बात को लेकर इतनी ज़्यादा बहस हो गई थी। हालाँकि उस समय तो ये इनके बेटे अभिषेक बच्चन की होने वाली पत्नी भी बनने वाली थी, लेकिन इस बहस के बाद तो जया बच्चन ने इतनी ज़्यादा हद कर दी कि उन्होंने रानी मुखर्जी और अभिषेक बच्चन का रिश्ता भी तोड़वा दिया। तभी से रानी मुखर्जी जया बच्चन से इतनी ज़्यादा नफरत करती हैं कि वो उन्हें फूटी आँख पसंद नहीं करती। आज भी दोनों के बीच एक कोल्ड वॉर जारी है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है कि जया बच्चन को अपने एंग्री नेचर को सही करके इन अभिनेत्रियों के साथ हाथ मिला लेना चाहिए कि नहीं? आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ और साथ ही बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी मसालेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।